Hello friends, Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सैयद सौबान। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आज के Current Affairs से क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे और साथ ही साथ उनसे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में भी बात करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
हाल ही में किस राज्य के स्कूल पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं का इतिहास शामिल किया जाएगा? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी, उन्होंने ये घोषणा करी है कि उत्तर प्रदेश में स्कूली पाठ्यक्रमों में सिख गुरुओं के इतिहास को शामिल किया जाएगा। आपको बता दें, इसकी हाल ही में घोषणा करी गई है मुख्यमंत्री के द्वारा और मुख्यमंत्री ने यह ऐलान किया कि अब हर वर्ष 27 December को प्रदेश के सभी स्कूलों में साहिबजादा दिवस के रूप में मनाया जाएगा। उन्होंने ये कहा कि इस अवसर पर विद्यालयों में सिख गुरुओं की शहादत पर केंद्रित वाद विवाद प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। भारतीय नौसेना ने किस देश की नौसेना के बीच समुद्री सहयोग और संपर्क को बढ़ावा देने के प्रयासों के तहत दक्षिण चीन सागर में पैसेज अभ्यास किया? इसका सही जवाब है ऑप्शन ए वियतनाम। तो भारतीय नौसेना के युद्धपोत ने वियतनाम के बीच समुद्री सहयोग और संपर्क को बढ़ावा देने के प्रयासों के तहत दक्षिण चीन सागर में वियतनामी नौसेना के साथ पैसेज अभ्यास किया है। भारतीय नौसेना पोत आईएनएस किल्टन को मध्य वियतनाम के बाढ़ प्रभावित लोगों के लिए राहत सामग्री के साथ भेजा गया था और अपनी वापसी की यात्रा के दौरान इस युद्धपोत ने संपर्क और सहयोग संबंधी अभ्यास, पैसेज अभ्यास जिसे कहा जा रहा है, उसमें हिस्सा लिया और वियतनाम के पास भारत में रक्षा खरीद के लिए 500 मिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन भी है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना आप सभी दोस्तों के लिए।
हमारी वेबसाइट JagranJosh डॉट कॉम पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। ड्रॉप डाउन में आपको मंथ वाइज Current Affairs मिल जाएंगे, जहां आप मंथ के हिसाब से Current Affairs पढ़ सकते हैं। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं।
जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
अब बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ दोस्तों। केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जैसे महत्वपूर्ण जो दस्तावेज होते हैं उनकी वैधता को अब कब तक के लिए बढ़ा दिया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 31 मार्च 2021 तक। और ये सब जो है जो कोरोना वायरस के चलते लॉकडाउन लगा उसके बाद जिन लोगों के भी जो एक्सपायर हो रहे थे तो उनको ये राहत दी गई है कि अब 31 मार्च 2021 तक इसको बढ़ा दिया गया है। तो केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जो आपके वाहन के होते हैं, जो इम्पोर्टेंट आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं, उनकी वैधता को बढ़ा दिया है, 31 मार्च 2021 तक कर दिया है उनके लिए जिनकी वैधता ख़त्म हो रही थी। इस फैसले से उन लोगों को राहत मिलेगी जिनके इन दस्तावेज़ों की जो डेट थी वो 1 फरवरी 2020 को समाप्त हो गई थी, लेकिन महामारी जो है जैसा कि मैंने आपको बताया उसके कारण जो नवीनीकरण आदि जो की आवश्यकता कार्रवाई नहीं कर सके थे क्योंकि नया नहीं बनवा सके थे, तो केंद्र सरकार ने वैधता को बढ़ाकर अब 31 दिसंबर 2020 किया था। और मंत्रालय ने कहा कि इस फैसले से नागरिकों को सुरक्षित शारीरिक दूरी बनाए रखते हुए परिवहन संबंधित सेवाओं का लाभ उठाने में मदद मिलेगी। तो अब जो है जो नई तारीख है इसकी वैधता को बढ़ाने की वो है 31 मार्च 2021 तक। बढ़ते हैं अब अगले सवाल की तरफ। सवाल है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाल ही में जम्मू कश्मीर में किस स्वास्थ्य बीमा योजना की उन्होंने शुभारंभ किया है? तो उसका सही जवाब है ऑप्शन ए, सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना। तो प्रधानमंत्री मोदी ने जम्मू कश्मीर में सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना की शुरुआत कर दी है। जम्मू कश्मीर के हर परिवार को स्वास्थ्य बीमा कवर मिलेगा। प्रदेश के सभी एक करोड़ तीस लाख लोगों को स्वास्थ्य बीमा योजना का लाभ मिलेगा। योजना के तहत हर परिवार को 5 लाख का कैशलेस बीमा भी दिया जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। हाल ही में किस राज्य सरकार ने विश्व के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम बनाने की घोषणा करी है? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, ओडिशा। तो ओडिशा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक जी। उन्होंने 24 दिसंबर 2020 को भारत का एक सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ओडिशा के राउरकेला में बनाने के लिए जाने की घोषणा करी है। और ये स्टेडियम 2023 में पुरुषों के हॉकी विश्व कप के मैचों की मेज़बानी करेगा। स्टेडियम में 20,000 दर्शक मैच देख पाएंगे। स्टेडियम का निर्माण 15 एकड़ ज़मीन पर Biju Patnaik university of technology campus में किया जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। निम्न में से किस राज्य में भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जाएगी? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, गुजरात। तो गुजरात में भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जाएगी। इसके लिए सबसे बड़ी नवीनकरणीय ऊर्जा कंपनियों में से एक मणिकरण पावर लिमिटेड लगभग 1000 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। इस रिफाइनरी के लिए लिथियम अयस्क और ऑस्ट्रेलिया से आयात किया जाएगा। भारत में लिथियम का उत्पादन करने के लिए नियो मेटल्स और मणिकरण पावर लिमिटेड ने समझौता किया है। तो ये आपको ध्यान रखना है, नियो मेटल्स और मणिकरण पावर लिमिटेड। लिथियम एक दुर्लभ तत्व है और ये भारत में नहीं पाया जाता है। दोस्तों, वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था, सवाल था कि सेहत योजना को निम्न में से किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में शुरू किया गया है। तो इसका सवाल का जवाब हमने आपको वैसे दे दिया है इस वीडियो में, लेकिन आप में से बहुत सारे दोस्तों ने इसका सही जवाब दिया था। जम्मू और कश्मीर इसका सही जवाब है और इसके बारे में हम पहले ही आपको बता चुके हैं। अब दोस्तों, एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। सवाल है कि सुशासन दिवस भारत में कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं 10 जनवरी, 15 मार्च, 25 दिसंबर, 12 अप्रैल। आप अपने जवाब हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर दीजिए। दोस्तों, आपसे यहाँ पर मैं एक बात और कहना चाहूँगा, अगर आपके कोई और सुझाव हैं जो आप चाहते हैं कि हम अपने Current Affairs वीडियो में कुछ बदलाव करें, तो वो सुझाव आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए बता सकते हैं, क्योंकि अब अगले साल हम जल्द ही उन सभी बातों पर नज़र डालेंगे जो आप हमें यहाँ पर सुझाव देंगे और हम कोशिश करेंगे कि आपको अच्छे से अच्छा वीडियो हर दिन प्राप्त कराया जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो हमारे चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।